सिर ढकने के लिए पत्त्रों की कच्छी दिवार, सोने के लिए बोरियों से बना बिस्तर, खाने के लिए सूखी रोटी और पीने के लिए गंदा पानी। ऐसा नर्किय जीवन जी रहा है मंडी जीला के, धरंपुर उपमंडल के, लंगेड गाओं का एक व्यक्ति। इस व्यक्ति के बारे में शायद किसी को मालूंग नहीं था क्योंकि यहाँ जंगल के बीच पिछले काफी समय से रह रहा था। इलाके के किसी व्यक्ति ने इसके पास जाकर इसकी व्यथा का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर शेर कर दिया। अब यहाँ वीडियो वाइरल हो रहा है और पूरा मामला डीसी मंडी तक पहुँच चुका है। गुजारा कर रहा है। हालत यह है कि व्यक्ति के पास खाने के लिए राशन तक नहीं है, बरतन भी तूटे फूटे हैं। वीडियो में व्यक्ति सील बट्टे से गेहु पीस रहा है ताकि वह कुछ खा सके। रोटी के साथ खाने के लिए उसके पास कुछ भी नहीं है। वीडियो में व्यक्ति बता रहा है कि वह रोटी के साथ खाने के लिए चटनी का इंतिजाम करेगा। खंड़नुमा पत्थरों से बने आदे अधूरे मकान में, पत्थरों के उपर मिट्टी बिचाने के बाद सोने के लिए व्यक्ति ने एक बोरी की चटाई बिचाई है, जिस पर यह व्यक्ति राद गुजारता है, बिजली ना होने की वज़ा से यह व्यक्ति पत्थरों से बने दिये उप्योग में ला रहा है, वाइरल वीडियो में व यक्ति खुद बता रहा है कि वो यहां अकेला रहता है और उसके पास कुछ नहीं है जबकि वीडियो बनाने वाला शक सरकार से मदद की गुहार लगा रहा है और पेंशन आधी का प्रावधान करने की बात कह रहा है और इनके पास कोई बिजली है ना पानी है पीने के लिए तो इसलिए ये पत्तर से खुद ही अपने लिए गीपक बनाए हैं देखिए तो सरकार को देखना चाही कि ऐसे आदमी को रहने के लिए कुछ विवस्ता करें और खाने के लिए कुछ दें इनको पैंसर नी कम से कम पैंसर नी लगाएं जब वाइरल हो रही वीडियो के बारे में SDM धरमपुर्श सुनील वर्मा से बात की गई तो उन्होंने बताया कि DC मंदी के माध्यम से यह मामला उनके ध्यान में आया है वीडियो को वेरिफाइ किया जा रहा है पटवारी को इस संबंध में रिपोर्ट पेश करने के लिए कहा गया है उन्होंने बताया कि अभी तक मिली रिपोर्ट के अनुसार व्यक्ती मानसिक तोर पर परिशान बताया जा रहा है उन्होंने बताया कि जल्दी उक्त व्यक्ती को उच्चित स्थान पर रहने के लिए भेजा जाएगा Lifetimes TV के लिए मंडी से नीरश शर्मा की रिपोर्ट